कुलू में जिलापरिशद की 83 बैठक होई । बैठक की अध्यक्षद जिलापरिशद अध्यक्षक कुलू पंकज कुमारने की बैठक में खास कर आपदा के नुकसान और आपदा के दो महीने में विभागों ने मरमत कारियों में क्या किया इस बारे में चर्चा की गई वहीं जो अधिकारी बैटक में उपसित नहीं रहे उसको लेकर जिला परिशद सदर से नाराज दिखे और अधिकारियों से कारियों में तेजी लाने के भी इस तारा नर्देश दिये गए इसमें खास कर सड़कें बिजली पानी की समस्याओं पर चर्चा हुई वहीं जिला परिशद अधियक्ष ने सभी अधिकारियों से लंबित पड़े कारियों को पूरा करने के निर्देश दिये इसमें डिटेल से चर्चा भी हो और नाम को पताना चाहूंगे की हाउस के मेंबर से सबने यी डिसीजन लिया है कि अभी आज जो इस मेटिंग में अभी जितने भी भी विभाग के जो मुख्य अधिकारी नहीं आपाई है तो मेरा अनुरोग है कि आप उनसे कॉंटेक्ट करके उन्हें बुलाया जाए आज की हाउस बुलाया जाए क्यूंकि बहुत सारे से एजन्दास हैं बहुत सारे पिजास्टर के रिगार्टिंग जो ने उनसे बातें सबनी और इस बार भी वी सी के मात जिन से भी सभी जो हा दिवेही माचल टीवी के लिए कुलू से मोहर सिंग पुजारी की रिपोर्ट कुलू में जिलापरिशद की 83 बैठक हुई बैठकी अध्यक्षता जिलापरिशद अध्यक्ष कुलू पंकज कुमार ने की बैठक में खासकर आपदा के नुकसान और आपदा के दो महीने में विभागों ने मरमत कारियों में क्या किया इस बारे में चर्चा की गई वहीं जो अधिकारी बैटक में उपसित नहीं रहे उसको लेकर जिला परिशद सदर से नाराज दिखे और अधिकारियों से कारियों में तेजी लाने के भी इस तरह नर्देश दिये गए इसमें खास कर सड़कें बिजली पानी की समस्याओं पर चर्चा हुई वहीं जिला परिशद अधियक्ष ने सभी अधिकारियों से लंबित पड़े कारियों को पूरा करने के निर्देश दिये हैं इसमें डिटेल से चर्चा भी हो और आपको पताना चाहूंगे की हाउस के मेंबर से सबने यी डिसीजन लिया है कि अभी आज जो इस मेडिंग में अभी जितने भी विभाग के जो मुख्य अधिकारी नहीं आपाई है तो मेरा अनुरोग है कि आप उनसे कॉंटेक्ट करके उन्हें बुलाया जाए आज की हम बुलाया जाए क्यूंकि बहुत सारे से एजन्दास हैं बहुत सारे दिजास्टर की रिगार्टिंग जो ने उनसे बातें सबनी और इस पार भी वी सी के मात जिन से भी सभी जो हाउस दिवेही माचल टीवी के लिए कुलू से मोहर सिंग पुजारी की रिपोर्ट